तो दोस्तों, भारत के लिए अब एक काफ़ी शर्मनाक बात है। दरअसल पाँच साल बाद भी हम हमारी एक Bullet Train तक नहीं बना पाए। अभी तक केवल थर्टी परसेंट ही पूरा काम कंप्लीट है। लेकिन वहीं दूसरी तरफ चाइना को देखें, पंद्रह सालों में ही इन्होंने इतनी हाई स्पीड रेलवे बना डाली कि आराम से पृथ्वी का एक चक्कर लगाया जा सकता है। सो डेफिनेटली पहले जो स्केल एंड स्पीड की बात कही जा रही थी वो तो चाइना के सामने कुछ भी नहीं है। भारत यहाँ पर काफी ज्यादा पीछे है। जस्ट फॉर कंपैरिजन मैं आपको बता दूं कि हमारी इस Bullet Train के लिए 10 साल लग गए, 2027 में अब इसका काम कंप्लीट होगा। तो वहीं चाइना, जैसे कि मैंने आपको बताया, 15 साल में इतने ट्रैक बना लिए कि एक पृथ्वी का चक्कर लगाया जा सकता है। डेफिनेटली जमीन आसमान का अंतर है। इनफैक्ट हाल ही में चाइना ने पूरी दुनिया को चौंका डाला जब उन्होंने फाइनलाइज कर दिया है वर्ल्ड का फर्स्ट Hyperloop डेस्टिनेशन। यहाँ पर ट्रेन की रफ्तार होगी 1000 किलोमीटर पर आवर और 2035 तक इसे पूरी तरह से ऑपरेशनल भी कर दिया जाएगा। खैर, ये जो रूट है Shanghai और Hangzhou, ये रूट चाइना ने हाल ही में अनाउंस किया है। यहाँ बेसिकली मैगलेव ट्रेन्स दौड़ाई जाएंगी एक वैक्यूम टनल में, जहां पर स्पीड होगी 1000 किलोमीटर पर आवर। आमतौर पर 200 किलोमीटर का सफर तय करने के लिए कार से भी लगभग तीन घंटे का समय लग जाता है और Bullet Train से आधा घंटा, लेकिन इस Hyperloop train से केवल 12 से 15 मिनट में ये पूरा सफर तय हो जाएगा। अब आ जाते हैं भारत की तरफ। भारत की Bullet Train प्रोजेक्ट की प्रोग्रेस की बात करें तो यहाँ पर तो पूरी तरह से ये क्रॉल ही कर रहा है। इनफैक्ट यहाँ पर काफी सारे रिसेंटली आर्टिकल्स भी पब्लिश किए गए हैं जहां पर हमारी Bullet Train में हो रहे डिले को काफी क्रिटिसाइज किया गया है। पांच साल हो गए और पूरे पांच साल में अभी तक केवल 30.15% ही ओवरऑल फिजिकल प्रोग्रेस हुआ है। महाराष्ट्र में तो ये काफी ज्यादा पीछे है, 20% भी पूरा काम कंप्लीट नहीं हुआ है। सो, भारत के लिए डेफिनेटली काफी शर्मनाक बात है, जहां एक तरफ हमारा पड़ोसी देश इतना तेजी से आगे बढ़ता जा रहा है in terms of bullet train, hyperloop, तो वहीं भारत Bullet Train भी अपनी तय डेडलाइन तक नहीं बना पा रहा है। सो, इसके बारे में आपकी क्या राय है अपनी डेफिनेटली कमेंट्स में बताइएगा।